प्यार के साथ वचन Dharam Patni का आज का एपिसोड ना मतलब बड़े ट्विस्ट और टर्न्स के साथ भरा हुआ था, काफी ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। हर जगह पे इंटरेस्टिंग चीजें देखने को मिली और सबसे बड़ी इंटरेस्टिंग चीज जो देखने को मिली वो ये कि जो भाई साहब हमें Ravi की जो साइड थी वो हमें देखने को नहीं मिल रही थी, लेकिन आज हमें Ravi के घर में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा वो सब चीजें भी देखने को मिली। एंड सीरियसली ये सब चीजें देख के मजा आया, क्योंकि भाई आज ये दिखाया गया कि किस तरीके से बाल बाल नकली Ravi, यानी कि जो भाई Ravi की जगह पर उनकी शादी में है, वो बचते बचते मतलब रिवील होते होते बच गया। एंड सीरियसली ये देखने में बड़ा मजा आया, बहुत ज्यादा मजा आया। तो भाई एपिसोड की स्टार्टिंग में ये देखने को मिलता है कि भाई साहब जो हमारे नकली Ravi भैया हैं, ठीक है, उनकी जो शादी वादी की जो तैयारी उनकी यहाँ पे जो भी चीजें हो रही हैं वहां पे देखने को मिलता है कि वो क्या है, वो भाई कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से रिवील होते होते बाल बाल बच रहे होते हैं। तभी हमें ये देखने को मिलता है कि भाई जो काव्या है वो फोटो वोटो खींच रही होती है, अपनी सेल्फी वेल्फी ले रही होती है। तभी क्या होता है, Ravi की मम्मी आती है, उनसे बात बात करती है। और जो इस बात का जो मेन चीज़ होती है वो मेन चीज़ ये होती है कि Ravi की मम्मी ये बोलती है कि जाओ जाके एक बार Ravi से मिला, उसका चेहरा उठा लो, उसका घूंघट उठा के देख लो उसका चेहरा, ताकि हमें भी पता चल जाए कि भाई क्या है क्या नहीं, हम भी मिल ले उससे, ठीक है, हम भी उसका चेहरा देख ले। तो ये सुनते ही क्या होता है, जो हमारी काव्या है वो भाग जाती है और भागते हुए ये देखती है कि भाई Ravi क्या है कहाँ है, चेहरा देखने की उसकी कोशिश करती है लेकिन वो नहीं दिखाता है। और एंड में यही होता है कि भाई साहब उसको अलग अलग डाउट हो जाता है कि भाई Ravi नहीं है वो, क्योंकि भाई Ravi का परफ्यूम भी वैसा नहीं होता, उसके जो गाल होते हैं वो गाल भी बिल्कुल ड्राई ड्राई होते हैं, बहुत ज्यादा मतलब अजीब सा था वो। काव्या सा, मतलब हाँ समझ गई थी धीरे धीरे कि ये Ravi ने कुछ गड़बड़ है, लेकिन यहाँ पे आदि बात को संभालते हुए काव्या को भेज देता है। और यहाँ पे क्या होता है, जो उसका दोस्त है Ravi का, वो यहाँ पर किसी ना किसी तरीके से कंट्रोल करके बैठ जाता है कि चलो भाई ठीक है, चलो बस बच गया ना, बढ़िया है। लेकिन यहाँ पे जो उनका दोस्त होता है वो बाबा बोलता है कि नहीं यार मेरे बस की बात नहीं है, मैं नहीं कर सकता भाई, बच गए, अगली बार बचेंगे नहीं बचेंगे मुझे नहीं पता, इस बार बच गए बस, अब भाई नहीं, अब मैं नहीं करने वाला, बस सीधी सी बात। लेकिन फिर क्या होता है, फिर हमें ये देखने को मिलता है कि आधे होता है वो उसको बोलते हैं कि देख अगर तू बाहर गया तो तू भी पिटेगा, मैं भी पिटूंगा, दोनों बुरी तरीके से पिटेंगे, आई समझ। तो ये सब चीजें मत कर, तू यहीं पर ही बैठ जा, जब आएंगे भाई तब तो ये वरना फालतू में सीन हो जाएगा। लेकिन वो बोलता है, लेकिन तभी क्या होता है उसी टाइम जो उसका दोस्त होता है Ravi का, उसके पास उसकी गर्लफ्रेंड का फोन आता है। इसको सुनकर तो वो बंदा और भी ज्यादा मतलब पागल हो जाता है, गुस्से में आ जाता है और वो ये कहता है कि भाई नहीं भाई अब तो नहीं, क्योंकि मैं अपनी गर्लफ्रेंड से मरना मंजूर है, मुझे इससे मरना मंजूर नहीं भाई, रहने दो, मैं मैं जा रहा हूँ। और वो पूरी तरीके से एग्री हो जाता है कि मैं छोड़ के जा रहा हूँ शादी। और वो गेट जैसे जैसे ही खुलता है उसमें हमें देखने को मिलता है कि आदि की बहन वहां पे खड़ी होती है, आदि की बहन सब कुछ सुन लेती है और देख भी लेती है कि वो भाई Ravi नहीं है, वो Ravi के नाम पे कोई और है।
अब बात करते हैं pratiksha की साइड। तो pratiksha की साइड हमें ये चीज़ देखने को मिलती है कि भाई pratiksha की शादी में जो हम लोगों ने कल देखा था कि प्रति ओ, हाँ परी और नीति आए थे, तो परिणीति से वो लोग मिल नहीं पाए, वो परिणीति Malhaar से नहीं मिल पाए। तो इस बात को लेके काफी ज्यादा pratiksha होता है वो था आए भी वो मिल भी नहीं पाए, थोड़ा सा गलत था, मिल के जाना चाहिए था, ज्यादा अच्छा होता। लेकिन यहाँ पे होता है पारुल बोलती है कि मुझे लगा कि वो ना शायद मतलब Ravi की जैसी आवाज लगी ना कि Ravi है शायद वहां पर। तो इस बात को सुन के pratiksha को एक मिनट के लिए डाउट हुआ कि शायद Ravi है, तो वो फटाफट जाके Malhaar का ना रूम चेक करने की कोशिश करती है। लेकिन वो फिर बोलते कि अरे नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा, Ravi अभी कोई नहीं होगा, वो तुम्हें लग रहा होगा, Ravi अभी तुम्हारे दिमाग में चल रहा है, इससे तुम्हें लग रहा है कि Ravi है, लेकिन Ravi अभी नहीं होगा, Malhaar ही होगा। और फिर वो क्या कहते हैं उसकी जो चाची होती है वो आके बताती है कि देखो आ, पूजा की तैयारी हो चुकी है, ठीक है, अब भाई शादी में क्या होता है सबसे पहले जो आते हैं वो लड़का आता है, ठीक है, तो तुम अपनी बहन को लेके जाओ, मतलब pratiksha को ऊपर लेके जाओ, और जब Malhaar नीचे आ जाएगा तब तुम इसको नीचे लेके आना। तो ठीक है भाई, अब वो लेके उसको ऊपर जा रहे होते हैं। वहीं दूसरी तरफ Malhaar और Ravi के बीच में फाइट चल रही होती है, कभी Ravi Malhaar के ऊपर भारी होता है, कभी Malhaar Ravi के ऊपर भारी होता है। तो ये फाइट लगातार चल रही होती है, लगातार नॉन स्टॉप इन दोनों के बीच में लड़ाई चल ही रही होती है। अब इसके बाद क्या होता है, हमें देखने को मिलता है कि जब pratiksha पहुंचती है वहां पे Malhaar और Ravi के पास, मतलब Malhaar के रूम में, जिसमें Malhaar और Ravi दोनों साथ होते हैं, तो Malhaar ना Ravi का जो होता है वो जो ऐसे सर है उसको दीवार पे ऐसे रख के दबा के रखे होता है, और Malhaar वहां पे बात करता है, क्योंकि जो होती है pratiksha बोलती है Malhaar जी आप ठीक तो है ना, अभी आपकी मैंने आवाज सुनी, वो चिल्लाता है क्योंकि लड़ाई के बीच में। तो यहाँ पे वो बोलता है कि हाँ हाँ मैं ठीक हूँ, क्योंकि अगर यहाँ पे Malhaar की जगह Ravi बोलता है तो साफ साफ समझ में आता है कि वो Malhaar नहीं Ravi है। तो यहाँ पे Malhaar हमें देखने को मिला कि वो भाई जीत रहा है। अब इसके बाद को तो इनकी फाइट दोबारा कंटिन्यू होती रहती है, और इनकी लड़ाइयों में हमें ये देखने को मिलता है कि भाई जो Ravi है वो क्या करता है, अपने आप को बचाने के लिए, अपने आप को जीतने के लिए वो मार देता है Malhaar के सर पे वो Flower Vase रखा होता है वो। अब इससे क्या होता है, Malhaar हो जाता है बेहोश, वो पड़ जाता है बेड पे। अब Flower Vase मारने की वजह से Malhaar वहां पे बेहोश पड़ा है बेड पे, और तभी क्या होता है, तभी हमें ये देखने को मिलता है कि जो नीचे है, नीचे उसकी चाची जो बोलती है कि फटाफट Malhaar को ले आ, क्योंकि अपनी बहन को तो छोड़ा है, Malhaar कहाँ है, Malhaar को भी लेके आ। तो फिर पारुल है, पारुल भागते हुए जाती है और अपने मतलब जो है क्या कहते हैं Malhaar का, वो उसको बुलाती है कि भाई आ जाओ, बाहर आ जाओ। लेकिन वहां पे Malhaar बेहोश होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हमें ये देखने को पता चलता है कि मतलब जो उसकी जो Ravi है उसके दिमाग में समझ में आता है कि वो क्या करे क्या ना करे, क्योंकि Malhaar बेहोश है, क्या है क्या नहीं, कुछ समझ ही नहीं आता उसके दिमाग में कि क्या कर रहे हैं। सिंपल सी बात है। तो क्या होता है, वो करता है आदि को फोन, और आदि को बताता है कि भाई देख यहाँ पे ऐसा ऐसा कांड हो गया, तू वहाँ पे थोड़ी देर संभाले, मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, सिंपल सी बात, तू आराम से रख, मतलब तू वहाँ यहाँ संभाल ले थोड़ी देर, मैं फटाफट आ रहा हूँ, मैं चीज़ें संभाल के, ठीक है।
बस। और इसके बाद क्या, इसके बाद हमें ये देखने को मिलता है कि भाई जो Ravi है वो मतलब सुन लेता है कि उसकी जो साली है वो भी आ चुकी है, वो भी बुला रही होती है कि भाई आओ आओ आओ, कहाँ पर हो, कहाँ पर हो, कहाँ पर हो, ये सब चीज़ें उसको बोलने की वो कोशिश करती है। लेकिन यहाँ पे भाई Ravi के दिमाग में ना एकदम से ये बात आ जाती है जो Ravi और Malhaar की लड़ाई के बीच में हो रही थी कि अगर मैं नहीं रहूंगा तो तू क्या तू उससे शादी करेगा, वो Ravi से बोलता है Malhaar. तो यहाँ पे कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से हम लोग ये कह सकते हैं कि Ravi के दिमाग में ये डाल दिया कि देख अगर तुझे शादी रुकवानी है ना तो तुझे खुद शादी करनी पड़ेगी, अ, क्या कहते हैं pratiksha से, तभी तू शादी मतलब रुकवा पाएगा, वरना शादी नहीं रुकने वाली, शादी चलती ही रहेगी, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो अब जब वहां पे बाहर उसकी Malhaar की साली खड़खड़ा रही होती है बार बार गेट के, भाई Malhaar कहाँ है, Malhaar कहाँ है, Malhaar कहाँ है, तो एक कहीं ना कहीं Ravi के दिमाग में यही बात चल रही होती है कि भाई चलो चलो भाई जो भी चीज़ है जो भी है भाई सिंपल सी बात है, मुझे ही शादी लाके उससे शादी करनी पड़ेगी। लेकिन एक तरफ वो बोलता है कि नहीं नहीं यार मुझे शादी नहीं करनी, नहीं भी कर सकता, नहीं कर सकता मैं, चाहे कुछ हो जाए नहीं कर सकता मैं, सिंपल सी बात है मैं नहीं कर सकता, क्योंकि भाई मैं उसको एक सेकंड नहीं झेल पाता तो शादी के बाद मैं कैसे झेलूंगा। ऐसी बातें मतलब देखने को साथ साथ देखने को मिलती है। अब आगे आने वाले एपिसोड में क्या होता है ये तो भाई अब हमें कल ही देखने को मिलेगा, लेकिन जिस तरीके से कहानी चल रही है माइंड ब्लोइंग और मजेदार सीरियसली। और इनका जो फाइट सीक्वेंस है इसके बीच में थोड़ा थोड़ा कॉमेडी भी मतलब ऐसा डाला गया। फॉर एग्जाम्पल कि जब मतलब ये क्या कहते हैं, अ, Malhaar की और Ravi की फाइट हो रही होती है तो Malhaar कहता है कि भाई मेरे को छोड़ दे, छोड़ दे प्लीज, मेरा हाथ तोड़ेगा क्या, प्लीज छोड़ दे। <laughs> ये बात होती है, Ravi बोलता है भाई किसका भाई, मैं नहीं हूँ किसी का भाई, भाई चल हैं, इसे कहते हैं स्मार्ट मूव। स्मार्ट मूव भी इसी के अच्छे लगते हैं जो स्मार्ट होना चाहिए, तू तो गधा है, तेरी तरफ से स्मार्ट मूव भी अच्छी नहीं लगेगा, सीधी सी बात। फिर हमें देखने को मिलता है क्या होता है कि इनके बीच में एक और मतलब फनी सीन होता है कि Malhaar बोलता है कि मैं ना, तूने एक पुलिस वाले पे हाथ उठाया, मैं तेरे को देखिए इतने चार्जेस लगाऊंगा, ऐसे ऐसे चार्जेस लगाऊंगा कि जो तेरे जो क्या कहते हैं ससुर जी हैं ना वो भी तेरे को नहीं सुधा दोस्त छुड़ा पाएंगे। <laughs> तो यहाँ पे Ravi बोलता है सच में तेरे पास दिमाग की बहुत कमी है सच में, क्योंकि भाई तू भूल गया क्या कि तू अभी सिविल ड्रेस में है, ठीक है, नॉर्मल है, तो जब तू नॉर्मल है तो नॉर्मल रहे ना, तो नॉर्मल में भाई तू भी नॉर्मल इंसान है, मैं भी आम आदमी हूँ, हम दोनों एक दूसरे से लड़ रहे हैं, सिंपल सी बात है, तो पुलिस वाला कहाँ से हो गया ये बता। तो यहाँ पे मेरे ऊपर कोई केस भी नहीं होगा, कोई चार्जेस भी नहीं होंगे, सिंपल सी बात है, बात खत्म, चीजें खत्म, बस। तो अभी यहाँ पे भाई, अ, जो Malhaar उसका मुंह बन जाता है कि भाई ये क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, तो ये चीजें साथ साथ देखने में मिल रही होती है। सच में मजा आ जाता है आज के एपिसोड को देख के, फुल मस्ती मजाक लड़ाई झगड़ा सब देखने को मिलता है कसम से। फिर आपको आज का एपिसोड कैसा लगा Dharam Patni का हमें कमेंट करके जरूर बताएं, और इसी तरीके से Dharam Patni के आने वाले एपिसोड्स के रिव्यू से कहानी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपसे मिस ना हो हमारा कोई भी लेटेस्ट अपडेट।